सबसे पहले आपको देख सारी सुप काम लाएं सिंजिन सुपरिस्टार सीजन 2 के आप दिनर होते हैं इसकम रूबर में तो दर सारी को में इसना बड़ा नाम बनाना है किस तरह थी जर्नी बहुत अच्छी थी उतार जड़ाओ भी थे मज़ा बहुत आया यही थी की मसफिर थी, कभी भी बोर नहीं हुआ और हमेश्या कुछ नया सीखने को मिलता था हर अफते कुछ नया मिलता था और इतने अज़ी अच्छे घाने सुनने को मिले जो मैने कभी सुनने भी नहीं थे गाने का मुका मिला और इतने बड़े-बड़े लोगों के सामने गाने का मौका मिला, उनके साथ में गाने का मौका मिला, तो बहुत अठी जेनी थी. जब आप रियालिटी शो में गए, किस तरह का रिस्पॉंस आदा गढ़ वारवार वो तरब से, फ्रेंड के तरब से? मैं थोड़ा सबसे आइसोलेटेड था फैमिली से बात करता था और जो शो के अंदर थे था कि फोकस जो है वो फोकस मेरा सिंगिन पे रहे इसलिए इसके अलावा किस तरह से अपनी करियर की शुरुआ हुई मेरे नाना जी उस्ताज शेकुर खासाब मैं उनसे हमारे ब्लड में मुजिक आया और मैं सिंगर बना बहुत छोटा था मैं सिर्फ गुनगुना था ऐसे चोटे मोटे गाले इतना मुझे नहीं पता था कि मैं शो में जाओंगा या कुछ ऐसा होगा तो नाना जी मुझे बहुत प्राउद फ्ल करते है नाना जी की चागित है उनका नाम है । प्रताब सिंह चीजी नाम निहाँ चाऊ пожआओगा उनके पास कोल आया था सारे गाहांगंगे कि कोई इगर आपके पास है आपके गुरू-जी के पास नयार होई तो बताइए पर दोस्त बने हमें से आपने कॉलाइब भी किया अगर आप बताना चाहिए कि सबसे अच्छी दोस्ती अपकी किसी ती ओन से सबसे थी मेरी तो क्योंकि हम सब साथ में बैठते थे तो अगर मैं एक जोग मार रहा हूं तो मैं इसको भी बताऊंगा और जो जीतर अगर एंड तक बैठे है न सब को बचांगा जाए कि मैंने ऐसा ऐसा किया तो सबसे दोस्ती थी और अभी भी सबसे बात होती है बट प्राणजल से थोड़ी जादा होती है कि कर रहे हैं अगर किसके अलावा कोई बी रिमिक्स गाने की मैं चल्छा हूद ब्रेंड पर अगर कुछी रिमिक्स गानी अगर कॉलाप करना हो प्रांजिली लिफार को अगर रिमिक्स नहीं रिक्रियेशन हो रहा है एक गाना जो आचल के तुझे बहुत पुराना गाना है कि शोड़ा का वो हम दोनों अभी हमने कुछ नया ट्राय किया उसमें उसमें फोक गाया है मैं प्राइब से बहार नहीं तो इंड़ेश्ट्री से किस तरह सा ईए आप कुछ बतासा हम जाए घर आपके द्रॉंघ हो रही है बहुत छीजिशों के बारे में बात चीथ हो रही है और क्वेरिस आ रही हैं प्राइब कुछ कह नहीं सकते बहुत चीजयों हो सकते यह बड़ी इंस्पिरेशन अधीजीट सिन सबसे अच्छी बात मुझे यह लगती कि आपके सभी गाने आप ट्राइगा थे वोग हो गया, रैक हो गया, क्लासिकल हो गया, सबसे ज्यादा पसंद क्या है आपको और सबसे डिफिकल्ट क्या लगता तो यह तो मुझे खुश ऐसे लगता नहीं है यह दो लगता है थे आखुत को मीनिट में अब करować क्लासिकल्ल की penalty अपक्रेशन करें किस तरह से और प्राक्टिस करें तो क educate नाना जी की अप बाद के नाना जी बहुत जॉइफूल आदमे थे, हमेशा एंजॉइ करते थे लाइफ को, और मुझे बहुत प्यार से रखते थे, कभी भी कोई चीज आती थी, जैसे आइस क्रीम का कुछ आता था, या पानी पुडी का कुछ आता था, जो भी आता था, मूम फरी वगरा, सब मैं खात प्रॉब्लम होती है, कभी उन और रोका अपकी स्टार्टिंग एज में, या फित कोई भी, यह जीज मैं नाना जी से ही सीखा हूँ कि नाना जी भी सब खाते है, उन ही से यह चीज आई है कि वह हमेशा कहता है कि शिर्क नहीं करना कभी भी, जो लोग सोचते है कि मेरा यह बैठेगा तो बैठेगा, आपने बेड़े में माइड़ा रखा है, बना तो बाड़ए हम साप से रीयाग करेगी मैं सब कहता कhou मैं a Ice Cream, मैं ठंडा पानी पीता हूं मैं पानी पुरी खाता हूँ जो है साब और झो जितनी बुछी चीज़े हैं वो मुझे अच्छे टरीके चीमिर मंध करे हमें जिसने को कहने खा । इस संटर्म पूराराइप काफीलों चाहते हूं अगर कोई भी मौका मिला तो किस तरह से आप देखोगी उस सौंग को यह भी बहुत अच्छा सवाल है कि यह तीनों को करना होगा तो कैसे होगा देखते हैं इसका भी कुछ और आगर आप लोगों को देखना है यह बारे में तो आप लोग प्लीज अरुनिता दीपवन भया को भी यह चीज बोलिये और अरुनिता जी ने तो बोला भी था फिनाल अगर आगे की बात करूं जिस तर आम कुछ फूचर प्लान करता है पाथ साल के बाद यूट्वी क्या है बकेट लेश्म अगर कुछ अगर ड्रीम करके रखें क्योंकि यह जो पिरेड होगा 15 साल के बाद 20 साल दर यूट्वी जो पाथ साल में बात करो आपकी लाइफ में स अगर आपकेट लिस्ट की में बात करो, तरहीं क्या है बकेट लिस्ट यह है कि मैं चाहता हूं कि मैं ग्लोबल स्टार बनों की के चाहरा गई पांट साल नहीं है वो प्रेजेंटेबल नहीं है तो मैं चाहता हूँ कि मैं ऐसा कुछ करूँ कि लोग उस लेवल पर मुझे फसंद करें और इंडिविज्वल भी काम करना चाहूँगा बहुत सारा और मुवीज में गाना चाहूँगा अफकॉर्स कौन नहीं गाना चाहेगा मैंने तो यह सोच रहका है मुझे किसी को छोड़ना नहीं है सबसे पहले किसे लिए गाना जाता हूँ यह कभी सोचा नहीं है एक बार शुरुपात हो जाती है उसके बाद तो बदब चाहेंगे तो बहुत सारे आएंगे कि सबस्क्रादे बनने के भादेग्ण इस इसन में नहीं है एस तो बतो भूब था yourself कि अचल अजे सब्धर टना चाहते हो है तो सब्सक्राद र्राब कि अचांगई तो मिषाल मिष्रा जी का मैं नाटू नाटू को और RRR को जो अवार्ड मिला है तो अभी इंडिया के लिए बहुत प्राओद मोमेंट है फर्स ताइम नमिनेशन भी वह ग्लोब अवाड़्स में और फर्स ताइम अवार्ड भी मिला है इंडिया के नाम पी कोई दो लाइन, कोई ऐसा दो देश के लिए जनता के लिए जो आपको प्यार करती है जी जो मेरे साथ थी, मुझे को तड़ पाती रुलाती सबसे प्यारी तेरी सूरत प्यार है, बस तेरा प्यार ही मा तुझे सलाम, मा तुझे सलाम, अम्मा तुझे सलाम, वंदे मातरम प्रोजेक्ट्स आप दूआ कीजिए, बहुत सारे आएंगी तो अपश और तो तीन महीने हुए यकिँ को खतम हुए拜拜 अब से महीं हम से औरौजेक्ट्स आप सभी हुए जिए तो अधी जिएग़े जैसे नढ़े ऑधी दिर्यास, वो इनको बहुत सांद्गे और शूंग्द पिर, इनको बहुतacă प्ता हैुण休्ट्स तो जो मुझे ना मिली तो बरबाद खुद को करूँगा हो जाऊंगा मैं तबापर जिदना मैं ये छोड़ूँगा तेरे बिना मैं जीना सकूँगा दर्दे जुदाई सेहना सकूँगा तो जाऊंगा तो जाऊंगा तो जाऊंगा